Hello everyone, मेरा नाम सोबिया फातिमा है, I am a second year MEBS student at Narananda Medical College पढ़ना और आज का जो यह मेरा वीडियो है वह बहुत सिंपल है, उसका मेर मोट यह है यह बताना उन लोगों को मेरे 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 मेर कि रियालिटी है क्या तो यह वीडियो उसी पर बेज़ है तो मेरा चानल जो है अगर आप सब मेरा चानल देखें और अगर आपको मेरा चानल अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि आगे और भी ऐसे मेरी वीडियो देखते रहे नौटिफिकेशन आ आप सब को और अगर यह वाली वीडियो पुरी अच्छी लगे तो लाइक शेर जरूर कर दीजेगा तो लेट्स बिगिन जब हम नया नया कॉलेज में आते हैं तो हमें यह पहले से पता रहता है कि हमें बहुत जादा पढ़ना है में में बहुत जादा पढ़ना है और स्ट कि पहले से प्रेस्षर बहुत रहता है तो इसके कारण से क placing क्या होता है बहुत साए सूडस को जभी पता चाहता है कि इतना पढ़ना है तो वो मन रहता है डॉक्टर अबनने का बट इसी वजह से नहीं आपट करते हैं वीडियों से नीच एले नहीं चाहते हैं कि बहुत प पढ़ने में दिक्कत हो या फिर कोई सब्जेक्ट से नाटमी हो गया फिर्स या में सेकेंड या में फार्म पाथ तो भले वह तफ लगे बट पढ़ाई हो जाती है जैसा मेरा एक्सपीरिंस है आते के साथ हम मतलब अनाटमी यह से बहुत जादा पढ़ने लगदे शुरू के लगे एक महीने लगता था कि मुझत तो अगी नियुकल कर पढ़ने का मन करता था पता है कि बहुत पढ़ना और फिर ही तो हम फेल हो गया है मतलब हम यही एक तरसे जिस्त देना चाह रहे है कि बहुत ही परना होता है अबिकल कॉलेज में तभ ही तम आगे जापाऊगें मे प्रहब एक रात पहले एकजयम के पढ़ते हैं बद हां पढ़ते हैं हम लोग तो मतलब वायवा के पहले टीचर्स लोग मतलब पूछने वाले उसके पहले jámar-पांच लोग मिल के दिन रात पढ़के भी उन्हें बहुत अच्छा मार्स आजएगा, वो भी उतना ही स्कोर करते है, थोड़ा सा जादा करते है, मतलब बेसिकली मेरे कहने का यही मतलब है, कि फायदा नहीं होता है पूरा बुक पढ़के, आप सबको यह नौलेज होना चाहिए, कि कौन सा क्वे और यह नौलेज होना चाहिए, कि प्रिवेस यह क्वेशन कौन से हैं, यह दो फैक्टर बहुत इंपॉर्टन होता है, एक तो इंपॉर्टन क्वेशन और एक क्वेशन जो हर साल रिबीट होता है, यही दोनों मिला कर ही पढ़ते हैं, मेडिकल के स्टूजेंस, उसी से पास कर जाते हैं, बट हाँ, अगर कोई एक दम ही नहीं पढ़ेगा, एक दम ही नहीं ठला है, तो उस पर कुछ नहीं कर सकते हैं, वो लोग फेल हो जाते हैं, तो मेरे कहने का यही मतलब उसके बाद भी सप्ली देना होता है, एक चांस मिलता है, उसमें भी नहीं पास करो तो फि प्रिभ पर्टी दों। और प्रिषियें से पर्सुनल लीव दो पर्टीो मेलाई, तो फिर पी पर्टी की दभी तरी पर्टी बिलिगर धेसी हमत थे तो मतलब चिली है बस comparatively सब कहते हैं कि हमी में स्टफ है लेकिन अना कर चिली है सब कुछ उस एक्जाम ताइम हागा थी तो परसनली अभी तक हम वो टाइम फेस नहीं किया हैं अभी हम सेकंड एर में हैं अभी हम फाइनल एर वाला ताइम फेस नहीं किया हैं और थर्ड एर त हो सकता है क्योंकि हम सुने कि PG प्रेपरेशन से पहले बहुत महनत लगती है उस टाइम सब कुछ याद करना पड़ता है तो एक साथ अचानक से मुश्किल हो जाती है तो उस टाइम हम बोल सकते हैं वो थोड़ा सा टैंशन वाला टाइम होता है सब कि मेरे लिए होगा इसलि को जiał Chinook है यह संब्सक्रिप्शन ले लीजे लिए प्लैडर मेरो जिसकी मन मेरे पस दो नहीं है जिसकी सıbs representing ले लीजे उसके बाद उसी साब से अभी से ही थोड़ा थोड़ा पढ़िए या अगर अभी जादा टेंशन नहीं लेग तो अभी पढ़िए और डारेक्ट पी सब्सक्रिप्शन ले लिए या तो डेप्थ में थोड़ा पढ़िए तो टेंशन है कि पास नहीं कर पाएंगे या फिर नहीं लेंगे आप्ट करेंगे क्योंकि बहुत जाधा पढ़ना होता है तो उससे हम थोड़ा तुम लोगो को रिलाक्स कर देते हैं कि पीज ऐसा टेंश सब्सक्राइब करने में होता है और फिर अगर पीजी निकाले तो फिर तीन साल अगर उसमें डॉप लिए तो और दोड़ा था हाँ टाइम लगता है बट उसका फल भी मिलता है तो जो तो हम मेरा यह कहना है कि प्रेशराइज होकर मतलो मेडिकल और मत करना कभी भी तो अगर पैशनेट उसको लेकर अगर अगर मेडिकल स्टुटेंट बनना है तुम्हे तभी आप इस वील्ड में आईए क्यूंकि उस तेम आपका पुरे डेडिकेशन रहेगा पैशन रहेगा तो चाहे कितना भी लंबा टाइम वो कथी जाता है क्यूंकि आपको पता है कि अगर अपने मन की इक्षा है तभी मेडिकल आप करिएगा पढ़ अगर अगर मन है लेकिन नहीं कर पाने कि लगना बहुत पढ़ना है वो चीज एगर मन है तो जरूर आप्ट करिए अब तयारी करिए उसके लिए और आग या कि सब मस्ती ही मस्ती है कोई टेंशन नहीं है स सब पूरा टाइम बीच जाता है सब सही से होता है तो आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में